बेरियर के बेरियर वसूली में जो गुंडा गर्दी हुई है जो ठेकेदार है वो गुंडे लोग को वहां पर नुक्त करकर के जबरदस्ति उनसे पैसा वसूली करते हैं पेथाल पॉलग के उनने जो नगरनागम में जो निर्वरतां के उन लोगों द्वरा बनाया गए किसन द्वरा फ्लेव और इसार्वाय करवाते इंखमा अंके द्वराय किसे हां हमें अभी बेगुस राइश शहर के पटिल चोग इस्तित एक विवाह भवन में हैं और यहां बैवसाइक संग से जुड़े बहुत से सदस्त पतादिकारी बहुंचे हैं बातचित हुई है कुछ कल 29 जुलाई को घटना होई थी बेगुस राइश शहर में एक एक साचलक की प अगरवाल हम इनसे बात करते हैं विवसाइक संग में पतादिकारी है सर तो आप किस तरह से घटना को देख रहे हैं देखे आज जिलाव विवसाइक सुरक्षा वाहिनी के द्वारा पटेल चोग के विवाभवन में अज मिंटू सोनी जी के अध्यक्स्ता में यह बैठक की रहा है कि बेरिएर के बेरियर के वसूली में जो गुंडा गर्दी हुई है जो ठेकेदार है वह घुंडे लोग को वहाँ पर न्यूक्त करकर के जबरदस्ती उनसे पैसा बसूली करते हैं बरसों जो संजय सोनी की हत्या हो गई बेरियर के गुंडे बढ़ मास के दवारा उ बेरियर्स को बीज़न जबरन वतनी करतें एक उछिक्सा चालतु जो बहुत ही गरीब होता है या तो वह थेकेदार से गड़ी लेके चलाता है उसको हर एक रात में पैसा जमाговती है या जो बैंक शे कर्जा लेकर्जा लेकर ब्याजपर लेता है उसको देना पड़ता है और एक बार हो तो एक बाथ हो जब जाएगा तब उसे चार बार फांच बर दस दर लिया जाता है तो इसे बेचरह कहा जाएगा तो उसी के विरोध में कि यह पुनावड़ती नहीं हो और उसके लिए लोग ड्यम साहब से मिलें तो कि वह के मालिक है और हम लोग का यह पढ़ियAS पास लगाया जाता था एक बार पास लग जाता था तो लोग निश्चिंत होता था बार बार उसको पैसा सुल्क नहीं देना पड़ता था यहां पर क्या है नगर निगम में दो ठोका बंद बस्ती होता है एक बड़ा बस पढ़ाओ जो आपको एनेच पर है और एक छोटा बस पड़ाओ जो आपको रतनपूर में है लेकिन रतनपूर में वहां बस उस या गाड़ी उड़ी फोर वीलर नहीं रुखती है सब वो लोग बस उलता या तो बीपी स्कूल के पास चाहे आपको काली अस्थान के पास और वो लोग जो है बंदोबस्तार हरे गली चोराहे पर अपना गुंड़ा बदमास को रख दिया कि तुम पैसा वसूली पटना में हम लोग और जाते हैं तो दस रुपया देते हैं दूर से दूर जगह जाते हैं और तो वहां कहीं पर भी गुंड़े बदमास द्वारा वसूली नहीं होती है तो यहां पर भी वैसा सिस्टम लग करते होंगे यदि आटो पर चड़ियेगा तो कहीं उसको कहीं रोकता है हमारा यह कहना है कि केवल फोर वीलर से जो भी वसूली हो छोटा बस पढ़ाओ बस पढ़ाओ फोर वीलर से हो और यहां पर एक गड़बड़ी और है जो भी एन्ह 31 से वहां जाता है माल वहां यह सब को उनलोक के साथ भी रोक करके उसके साथ गूंडवरी करते हैं तो बंदो वस्तकार के गूंडह लोग कि चोक चॉरहा पर यह जो विल्यर वाला वसूलते तिन चक्का गारी से तीन चक्का कंगा गाड़ी पडार बेरियर वसूली बंदो इसका निलामी भी नहीं हो छोटा बस पड़ाव बस पड़ाव में शर्त रख दिया जाए कि तीन पईया वाहन को वसुली को चार्ज नहीं है जो भी होगा नगर निगम क्या करें कि जैसे पहले रिक्सा साइकल को पास देता था उसी तरह तीन चक्का वाला का रजिस्ट्रेशन हो उस पर रजिस्ट्रेशन नं सब्सक्राइब करें लिए दो पर अधिया में जुर्थच चल बंदोबास्ती लिया है चिनके घुर्गे के द्वारा उसकी पा इस्को उस पर भी त्रबाना लगा लावरा कर ग्रắn को पैसा अभी नगर निगम के चुना होने वाला प्रत्याशी भी है ध्रम्बिर्ग कुमार जी हम इन से बात करते हैं कि आप सहमत है जो इन्हों ने कहीं बिल्कुल सहमत हैं यह सुरुषाबवानी के बैठाक हुई थी हुई अभी उसमें भी मैंने यह सवाल रखा यह जिस तरह से पा सुरुषा के लिए सुरुषा के दिरिष्टिकों को देखते हुए अरचे दिख्षाब साहब से मिला जाए फिलहाल के जो नगर निगम में जो पुर्व में अभी जो रहे या निरवर्तान के इन लोगों दोरा बनाया गया यह जंडाय कि अपने दोरा जो बनाकर है वर्तियासी होने वाले भावी विद्वार है रंजीदास जी हो पाएगा जिस तरह से आप लोग कह रहे हैं कि टॉल्टेक्स त्री विलर से नहीं लिया जाए जिसमें इरिक्षा और आटो है नगर निगम का समीधार वहां के पारसद बनाते हैं और हमी लोग में से पारस और सबके दिल में यह बात यह बात आएगी बात कि अब कभी भी इस रिक्षा वाले से टॉल्ट नहीं लिया जाएगा टॉल्ट नहीं लेना है हां साल में एक बार पास जिस तरह पुर्म में चलता था उस परमिट के नाम पर चले साल में एक बार आप सुल्क जमा कर दिया प्रिवार्ण जो सुल्क दिरधारन दिर्धारित सरकार के जंडयाम होगा लेकर के उसको फिरी करें जगह जगह उनको ने को लिए अपराज किये आपको इससके सजाब मिलेगा जरूर मिलेगा हम बिल्कुल कल से इस अभियान में जूट जाएंगे सबसे पहला हमारा अभियान नहीं होगा जो पीरित जो परिवार जिसके साथ अन्याय हुआ है उस परिवार के लिए हम लोग तकाल जो भी लड़ाई लरना परसासन से भी बात करके तमाम लड़ाई को लड़ेंगे ताथ भी समस्या है वेवसाई लोग का आएगा उस समस्या से हम लोग प्रचिजला प्रशासन को अवगत कराते हुए और हम अपने दिर्शंकल्पित होके इसकी लड़ाई रहेंगे और सब को न्याय की बात होती है तो अच्छा लगता है कि कि किसी को न्याय दिलाने के लिए प्रौ आएड़ाओ